नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीड थपकी को देख फूट फूट कर रोया पूरब उसके गले लगकर थपकी भी रह गई शौक्ड उसे एहसास हुआ कि पूरब उसे कितना प्यार करता है जिहां आपको बताते हैं कि क्या हुआ है पहले तो ऐसा लगा कि जैसे थपकी को खुद पूरब जो है वो बचा कर अपने घर लेकर आया है लेकिन ऐसा हुआ नहीं बलकि थपकी उसे मिली ही नहीं उसने बहुत ढूटने की कोशिश की लेकिन तब भी थपकी नहीं मिली थखार कर पूरब जो है वो घर आ जाता है जिसे देखकर जो पूरब की दादी मा होती हैं वो पूछती है कि क्या हुआ थपकी नहीं आई पूरब के पापा भी पूछते हैं क्या हुआ तम्हारे साथ थपकी नहीं आई थपकी तुम्हें मिली नहीं क्या जिसके कि तुमने रिपोर्ट कराई जिसके बाद यहां पूरब कहता है कि नहीं मैंने नहीं दर्ज कराई जबकि मैं गया था पूछने के लिए लेकिन पुलीस ने कहा है कि कम से कम 24 घंटे की मिसिंग होनी चाहिए तभी यह पॉसिबल है तभी हम इसे करवा सकते हैं इसके बहुत प फूटकर रोता नजराता है उसे समझ नहीं आता कि वो कहे भी तो क्या कहे ठपकी को पूच रहा होता है कि कहा चली गई थी तू मुझे छोड़कर ऐसे कैसे जा सकती हो ह्योधकर भी नजराता है और थपकी यह सब देखकर काफी जादा शौक्ड हो जाती है कि पूरब उसे इतना प्यास करता है जाहर तोड पर पूरव ये नहीं कहता कि वो उसे प्यार करता है लेकिन जिस तरीके से उसके लिए फूट-फूट कर उसके गले लग कर रोता है वो आप सानी से देख सकते हैं यह से खुँद अधकी कि भी महसूस करती है इसके बात घर वाले पूछते है कहा गई थी यानि की लगातार पूछते हैं यहां पर जो पूरब होता है वह भी पूचता रहता है तभी केहती है कि मैं pregnant हूँ चुन कर पूरब के जाता है उसे समझ नहीं आता कि यह क्या कह रही है थपकी लेकिन यहाँ पर थपकी ने बताया कि वह प्रेगनेंट है अब थपकी और पूरब के बीच कब कहां कैसे नजदी क्या होई थी यकिनन यह देखकर पूरब भी शौक्ड हो गया है फिलहाल आने वाला ट्रैक बहुत ह कि अगर थपकी प्रेगनेंट है तो जाहर दोर पर पूरब अब और भी जादा थपकी के करीब आने वाला है इस वीडियो में बस इतना ही